नमस्कार, prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। सपा के संस्थापक मुलायम सिंह की पत्नी साधना गुप्ता का आज निधन हो गया है। गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में उन्होंने आज अंतिम सांस ली। फेफड़ों में इन्फेक्शन की वजह से साधना गुप्ता का निधन हो गया है। आपको बता दें कि जैसे ही ये खबर फैली है उसके बाद से ही मुलायम सिंह के आवास के बाहर कार्यकर्ताओं का तांता लगने लगा, लोग शोक संवेदनाएं देने लगे। मुलायम सिंह के आवास से लेकर सोशल मीडिया तक सभी तरफ शोक संवेदनाएं व्यक्त की जा रही है। मुलायम के आवास पर नेताओं का पहुंचना भी जारी है। सपा नेता नरेश उत्तम, राकेश सिंह भी मौजूद है। आपको बता दें कि प्राइवेट जेट के जरिए साधना गुप्ता का शव मेदांता अस्पताल से लखनऊ लाया जा रहा है। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, क्या जानकारी है, कितनी देर में साधना गुप्ता का शव लखनऊ पहुंच जाएगा?
साधना गुप्ता के पैतृक शरीर जो है वो मेदांता अस्पताल से चार्टर्ड प्लेन के द्वारा अमौसी एयरपोर्ट लाया जाएगा। और देखने वाली बात ये होगी कि उनका जो अंतिम संस्कार है वो मुलायम सिंह के पैतृक आवास सैफई में किया जाता है या राजधानी लखनऊ में किया जाता है। वहीं आपको बताएं कि इस वक्त मैं मुलायम सिंह के आवास पे हूँ, जहां आप देख सकती हैं कि जो कार्यकर्ता है साथ ही साथ पार्टी के है उनका आने का सिलसिला धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। अभी बात करें तो सैकड़ों की संख्या में जो कार्यकर्ता है, अधिकारी है वो मौजूद है। और वहीं अगर बात की जाए सबसे पहले जो अखिलेश यादव के चाचा है शिवपाल सिंह यादव, वो मुलायम सिंह के आवास पहुंचते, उससे ठीक पहले साधना गुप्ता की जो बहन है वो पहुंचती है। और धीरे धीरे आपको बताएं कि मुलायम सिंह नई दिल्ली में थे तो उन्हें चार्टर्ड प्लेन से वो अमौसी एयरपोर्ट आते हैं। उसके बाद जो सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव उन्हें रिसीव करके और जो उनका आवास है वहां ले आते हैं। वहीं अगर बात की जाए तो साधना गुप्ता जो कि मुलायम सिंह की पत्नी है, उनकी मौत पे, उनकी देहांत पे जो सूबे के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उनकी तरफ से शोक संवेदना जाहिर की गई है। साथ ही साथ जो डिप्टी सीएम है उनकी तरफ से भी शोक संवेदना जाहिर की गई है। वहीं जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह की तरफ से संवेदना जाहिर की गई है। वहीं आप तस्वीरों में देख सकती हैं शिखा की यहाँ अब धीरे धीरे कार्यकर्ताओं का जो आने का सिलसिला है वो बढ़ता जा रहा है। और लोग आपको बताएं कि अभी इस वक्त अगर बात करें तो मुलायम सिंह के आवास में अखिलेश यादव, मुलायम सिंह, साथ ही उनके भाई शिवपाल यादव सहित अभी कुछ देर वक्त पहले अखिलेश यादव की पत्नी डिम्पल यादव भी इस आवास में गई है। अब इस पर चर्चाएं हो रही हैं, साथ ही साथ बातें हो रही हैं कि इनके जो अंतिम संस्कार उसको लेकर। और वहीं आपको बताएं कि साधना गुप्ता यानी कि मुलायम सिंह की दिवंगत पत्नी साधना गुप्ता को के साथ प्रतीक यादव नई दिल्ली से आ रहे हैं। जी
जी विभांशु, साधना गुप्ता की छोटी बहू अपर्णा यादव बीजेपी में है, तो बीजेपी से कौन कौन से लोगों के पहुंचने की संभावना जताई जा रही है?
जी शिखा, आपको बताएं कि धीरे धीरे जो है वो कार्यकर्ता यहाँ एकत्रित हो रहे हैं, साथ ही साथ जो विधायक है वो भी यहाँ मौजूद हो रहे हैं। धीरे धीरे वहीं आपको बताएं कि जहाँ भी समाजवादी पार्टी के विधायक हैं, यानी कि 111 विधायक भी आने की आशंकाएं जताई जा रही हैं। वहीं आप तस्वीरों में देख सकती हैं कि वीवीआईपी की एंट्री जारी है और महज कुछ देर पहले जो सहारा की सहारा श्री है वो भी यहाँ आए हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि जो अंतिम संस्कार है वो सैफई में होता है या लखनऊ में।
जी विभांशु, अगर मुलायम सिंह की बात करी जाए तो उनका भी स्वास्थ्य काफी समय से ठीक नहीं चल रहा है और ऐसे में इतनी बड़ी खबर, तो क्या लगता है कि वो इस झटके को बर्दाश्त कैसे करेंगे? क्या उनके बेटे उनके सहारा बनेंगे?
जी शिखा, आपको बताएं कि जब मुलायम सिंह अपने आवास आते हैं तो साफ तौर पे उनके चेहरे पे एक उदासी नजर आती है और वो कार्यकर्ता जो उन्हें श्रद्धांजलि, उनकी पत्नी को श्रद्धांजलि देने के लिए उनके आवास के बाहर थे, उन्होंने उनका शुक्रिया अदा किया हाथ हिला के। साथ ही साथ चेहरे से अगर बात करें तो उनके चेहरे पे साफ तौर पे उदासी नजर आई है। और वहीं अगर कार्यकर्ताओं की बात करें तो कार्यकर्ता यहाँ पूरी तरह से श्रद्धांजलि देने के लिए एकत्रित हो चुके हैं और सबके चेहरे मायूस नजर आ रहे हैं। वहीं शिखा, हम कुछ कार्यकर्ताओं से भी बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि जो मुलायम सिंह की पत्नी साधना गुप्ता थे उनके देहांत पे वो क्या कहते हैं। सर, हमें ये बताएं कि आज नेताजी की पत्नी का देहांत हुआ है, क्या कहेंगे, कैसे शोक संवेदना जाहिर करेंगे?
सभी लोग दुखी हैं, सभी लोग दुखी हैं। इस दुख के मौके पर लोग संवेदनाएं प्रकट कर सकते हैं, लोग प्रकट कर सकते हैं। लोग दुखी हुए, सब लोग दुखी हैं।
जी, तो साफ तौर पे आप देख सकती हैं जो कार्यकर्ता यहाँ मौजूद है उनके चेहरे उदास हैं और उनकी तरफ से शोक संवेदना दी जा रही है। और शिखा, आपको बताएं कि धीरे धीरे जो आने का सिलसिला है नेताओं का वो बढ़ता जा रहा है। अब आपको बताएं कि अगर बात करें मुलायम सिंह की आवास में तो मुलायम सिंह मौजूद है, साथ ही साथ अखिलेश यादव मौजूद है और मुलायम सिंह के भाई शिवपाल यादव भी मौजूद है। और वहीं अगर बात की जाए तो सबसे पहुंचने की पहले की बारी की बात की जाए तो सबसे पहले साधना गुप्ता की पत्नी, साधना गुप्ता की बहन आती है। उसके ठीक बाद अगर नेताओं में बात की जाए तो सबसे पहले मुलायम सिंह के भाई शिवपाल यादव आते हैं। और जब ये सूचना आती है तो अखिलेश यादव अपने पिता को रिसीव करने एयरपोर्ट जाते हैं। एयरपोर्ट से उनका काफिला अभी सीधे मुलायम सिंह के आवास पे पहुंचकर और अंदर बात हो रही है, पिता पुत्र और जो परिवार के लोग हैं उनका भी जो एकत्रित हो रहे हैं, साथ ही साथ जो रिश्तेदार हैं उनके भी आने का सिलसिला जारी है। अब देखने वाली बात ये होगी कि जो शव है वो कब तक आता है लखनऊ या उसे सैफई ले जाता है, ये अभी साफ नहीं हो पाया है। वहीं अगर सूत्रों की बात करें तो सूत्रों के मुताबिक जो साधना गुप्ता का पार्थिव शरीर है उसको चार्टर्ड प्लेन से लाया जा रहा है। अब अभी साफ नहीं हो पाया कि उन्हें कहाँ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। अब ये अंदर बातचीत चल रही है। अब बातचीत के बाद नेताओं से अगर बात करने की कोशिश की जा रही है तो सबके तरफ से श्रद्धांजलि दी जा रही है। वहीं अगर बात की जाए तो समाजवादी पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष है नरेश उत्तम पटेल, वो महज कुछ समय पहले अंदर गए हैं और वीवीआईपी की एंट्री धीरे धीरे हो रही है।
जी विभांशु, 5:30 बज चुका है और हिंदू रीति रिवाज के मुताबिक शाम ढलने के बाद ऐसी कोई रीति रिवाज नहीं करे जाते, अंतिम संस्कार नहीं करे जाते, तो क्या लगता है आज नहीं कल किया जाएगा अंतिम संस्कार?
जी बेशक बिल्कुल शिखा, आपको बताएं कि जो हिंदू रीति रिवाज के मुताबिक जो सूर्यास्त के बाद अंतिम संस्कार नहीं किया जाता, इस जो संस्कार है इन सबको मानते हुए कहीं ना कहीं देखा जाए तो जो अंतिम संस्कार है वो कल हो सकता है। अब देखने वाली बात ये होगी कि क्या वो मुलायम सिंह के पैतृक आवास सैफई में होती है या उसे लखनऊ में किया जाता है। वहीं अगर बात की जाए तो अब तक जो साधना गुप्ता की बहू है अर्पणा यादव, वो अब तक नहीं आई है। साथ ही साथ प्रतीक यादव अभी दिल्ली में मौजूद है और वो पार्थिव शरीर के साथ लखनऊ आ रहे हैं। जी शिखा।
जी विभांशु, अगर बात करी जाए शोक संवेदनाओं की तो ट्विटर पे भी लोग अपनी संवेदनाएं व्यक्त कर रहे हैं, परिवार को सांत्वना दे रहे हैं, तो अभी तक कौन कौन से ऐसे बड़े चेहरे हैं जिन्होंने अपना फर्ज अदा कर लिया है?
जी शिखा, आपको बताया कि सूबे के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य की तरफ से सबसे पहले ट्वीट करके विनम्र श्रद्धांजलि दी गई, जिसके बाद सूबे के मुख्यमंत्री की तरफ से भी ट्वीट करके संवेदना जाहिर की गई। वहीं उत्तर प्रदेश सरकार के जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह की तरफ से ट्वीट करके और शोक संवेदनाएं दी गई। तो धीरे धीरे सोशल मीडिया पे जो शोक संवेदनाओं का सिलसिला है वो जारी है और सभी जो पक्ष है विपक्ष है सबकी तरफ से शोक संवेदनाएं दी जा रही है। वहीं आप देख सकती हैं तस्वीरों में अब धीरे धीरे लोगों का जो तादाद है वो बढ़ता जा रहा है और जो समाजवादी पार्टी के नेता है, साथ ही साथ मुलायम सिंह के रिश्तेदार हैं, उनके भी आने का सिलसिला जारी है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि ठीक सामने जो आपको हॉल दिख रहा है उसमें सभी जो नेतागण है, जो परिवार के लोग हैं, वो बैठकर बात कर रहे हैं। साथ ही साथ अब कार्यकर्ता जो है उनकी भी आने की तादाद जो है वो धीरे धीरे पहले से बढ़ती जा रही है। वहीं अगर बात की जाए सुरक्षा की तो मुलायम सिंह पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं, रक्षा मंत्री रहे हैं, तो उनके साथ जो है सिक्योरिटी भी उनकी हमेशा लैस रहती है। मगर आज की बात की जाए तो धीरे धीरे प्रशासन के जो लोग हैं उनकी भी यहाँ मौजूदगी बढ़ती जा रही है। सड़कों को जाम न होने के लिए ट्रैफिक पुलिस भी लगा दिए गए हैं और जो भी बात की जाए तो प्रशासन के लोग ऐसे ही।
जी बिल्कुल विभांशु, और इस बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, सास के निधन पर अपर्णा यादव ने ट्वीट किया है। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, अपर्णा यादव ने ट्वीट कर गहरा दुख जताया है। पूज्य सासू मां के निधन से निशब्द हूं, अपर्णा यादव ने किया ट्वीट।
मुलायम सिंह की पत्नी साधना गुप्ता का निधन, इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। सास के निधन पर अपर्णा यादव ने किया ट्वीट। अपर्णा यादव ने ट्वीट कर गहरा दुख जताया है। पूज्य सास मां के निधन से निशब्द हूं, अपर्णा यादव ने किया ट्वीट। विभांशु, अपर्णा यादव का भी ट्वीट अब सामने आ चुका है, गहरा शोक व्यक्त करती हुई ट्विटर के माध्यम से नजर आ रही है, किस तरह से देखते हैं?
की तरफ से मुलायम सिंह और उनकी और कहा गया कि मैं शब्द हूँ जाहिर करते हुए और अपनी है। और उधर से साफ तौर पे देखा जाए तो कहीं ना कहीं वो भी आघात है, क्योंकि अपर्णा यादव का एक लगा हुआ करता था उनकी जो सास थी साधना यादव। और वहीं आपको बताएं कि अपर्णा यादव अभी महज कुछ समय बीते विधानसभा चुनाव में उन्होंने समाजवादी पार्टी से अपने रिश्तों को तोड़कर और भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया था। तो कहीं ना कहीं परिवार के बीच में जो खटास है उस खटासों को दूर करते हुए नजर आ रहा है। और आप शिखा देख सकती हैं कि यहाँ जो तमाम परिवार के लोग हैं, जो यादव परिवार, समाजवादी परिवार है, वो इकट्ठा हो रहा है, जिससे साफ ये निर्देश जा रहा है कि समाजवादी पार्टी के घड़ी में सब एक साथ है।
जी बिल्कुल,
और कहीं ना कहीं अगर देखें तो शिवपाल यादव यहाँ सबसे पहले पहुंचे, तो इससे साफ ये निर्देश आता है कि जब मुलायम सिंह राजनीति में जब मुख्यमंत्री हुआ करते थे, साथ ही साथ रक्षा मंत्री हुआ करते थे, तो उनके साथ हनुमान के रूप में शिवपाल यादव हमेशा नजर आते थे। और पर्दे के पीछे मुलायम सिंह की अगर राजनीति की बात की जाए तो जब उनकी राजनीति की शुरुआत हुई तो उस समय उनके जो पार्टी की तरफ से उन्हें जीप दी गई थी, तो जीप को शिवपाल चलाया करते थे।
जी
तो मुलायम सिंह के हर एक सुख की घड़ी या दुख की घड़ी हो, शिवपाल उनके साथ नजर आए हैं। और आज जब उनकी पत्नी का निधन होता है तो भी सबसे पहले उनके आवास पहुंचकर शोक संवेदना और व्यवस्थाओं का जायजा लेने शिवपाल सिंह यादव पहुंचे हुए हैं।
बिल्कुल,
जी।
जी बिल्कुल विभांशु, नजर बनाए रखिए मुलायम सिंह के आवास पर और जो भी छोटी बड़ी अपडेट हो हमें देते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो दुख की घड़ी है इस वक्त मुलायम परिवार के लिए और मुलायम सिंह यादव, उनका स्वास्थ्य खुद भी काफी समय से खराब चल रहा है और आज जब उनके लिए इतनी बड़ी और दुखद खबर सामने आई है तो उनके और उनके परिवार के प्रति हम भी संवेदना व्यक्त करते हैं। तो आज बड़े ही दुख की घड़ी है मुलायम सिंह यादव के लिए। हालांकि वो किस तरह से अपने आप को संभाल रहे हैं, उनका सहारा उनके छोटे भाई शिवपाल यादव और साथ ही साथ बेटे अखिलेश यादव भी बने हैं और पूरा परिवार, साथ ही साथ सपा परिवार भी एकजुट हो रहा है। मुलायम के आवास के बाहर आप भीड़ देख सकते हैं किस तरह से शोक संवेदनाएं व्यक्त करने लोग एकत्र हो रहे हैं। यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।
कुछ भाव आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
आपका पसंदीदा न्यूज चैनल prime TV अभी तक आप।